Hello everyone Kay&Kay Kitchen में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं बढ़िया हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप भी बढ़िया होंगे। तो आज मैं आपके साथ टमाटर की ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बनने में तो झटपट बन जाती है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। इसके लिए मैंने दो चम्मच सरसों का तेल तवा पे डालकर गर्म कर लिया है। अब मैं ये कटे हुए टमाटर के टुकड़े इस पे फैला दूँगी। टमाटर को पहले ही मैंने अच्छे से धोकर बीज से कट कर लिया था और चाकू से उसके बीज को निकाल दिया था। तो इस तरह मैं टमाटर के सभी टुकड़ों को फैला दूँगी और इसे ढककर एक से दो मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे इस तरह पका लें। चम्मच से पलटकर दूसरी तरफ भी इसे इसी तरह पका लें। टमाटर को हाई फ्लेम पे नहीं पकाना चाहिए, नहीं तो टमाटर जल सकता है। तो इस तरह चम्मच से हम सभी टमाटर के टुकड़े को पलटकर अच्छे से पका लेंगे, जब तक कि टमाटर से छिलका अलग ना हो जाए। तो देखिए, टमाटर हमारा अच्छी तरह से गल चुका है और छिलका भी अलग हो गया है। अब टमाटर को एक प्लेट में डाल लेंगे और ये पाँच से छः लहसुन की कलियाँ हैं, इसे भी हम अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। अब टमाटर थोड़ा ठंडा हो गया है। अब मैं इसके छिलके को निकाल दूंगी। सर्दियों के मौसम में आप टमाटर की इस तरह से चटनी बनाकर फ्रिज में चार पाँच दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और इसे किसी भी पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इसके लिए मैंने एक प्याज, एक हरी मिर्च, छोटा सा टुकड़ा अदरक का तथा धनिया पत्ता काट कर पहले ही रख लिया था। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। ये कटे हुए हरी मिर्च, अदरक तथा प्याज डालकर हम पहले इसे अच्छी तरह अपने हाथों से मैश करके मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हम अपने उंगलियों से प्रेस करते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप भी सर्दियों के मौसम में टमाटर की झटपट बनने वाली ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट तो ज़रूर कीजिए।
तो इस तरह से हम टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप भी सर्दियों के मौसम में इसी तरह से टमाटर की रेसिपी बनाइए। अब इसमें हम धनिया पत्ता मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से चटनी में मिला देंगे। ये सर्दियों के मौसम में पराठा या पूरी के साथ सर्व करने से बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी इस तरह से टमाटर की झटपट बनने वाली रेसिपी बनाइए और मेरे चैनल पे विज़िट कीजिए। Bye bye.